ऐने फराग कि यह जो है यह कौन सी वेराइटी है और दो हम लोग ने लास्ट औक्टोबर में लगाई है किप्ट्री दूरी पर लगाई है आपने यह मनें लगाया है साधे 3 मेटर बाइट में एक साल में आप अगर देखें तो यह एक सूट होगी उसता ही एक सिंगल यह थी यह वाले अच्छा है इन में थी कोई पुरानी एक सिंगल सूट है और अब एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नो दस करीब बारह से तेरा इसमें अगर उपर भी हम देखो तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, साथ तो यह इतनी बड़ी बड़ी है जो पांच छह, साथ तक मैंने जितनी भी वीडियो देखी है इसके बारे में और जितने भी एक्सपर्ट से जिससे मिला हूं कहते हैं यह घास है इसे लाओ और लग अगर हम इसको कमर्शल एंगल से सोच रहे हैं तो लगा कर रखने वाली अपरोच तो नहीं चलेगी अगर आपने लगा के छोड़ दिया तो आप उससे एक्सपेक भी नहीं कर सकते आपको रवेन्यू दे वो तो उसको हमको खाना तो देना पड़ेगा ना कंपोस के फॉर् देते हैं वो तो उसको खान पान देना पड़ेगा उसको बिमारी मुक्त रखना पड़ेगा अगर हम उसके कमर्शल क्रॉप लेना चाहते हैं क्या है वो जरह बता हो गया उसमें हम लोग ने जो प्रोसीजर यूज किया था हमने एक एप्रोक्सिमेटली देड़ फिट लगाने पर इसकी जो लाइफ रहेगी यह 30-35 साल है तो जो कुछ बिमारिया कई बार सॉइल के थुरू आती है हम लोग नहीं नोटेस कर पाते या उसको जो एक इनिशल फीडिंग हमको देनी है क्योंकि हमारा एरिया भी बड़ा रहता है तो हम रेगुलर बेसिस पर हर पे खत दी थी दीकंपोस की वही वह हमने दी है अप्रोक्सिमेटली आठ से दस किलो एक घमिला जो होता है वह हमने एक पिट में डाला है उसके अलावा हमने जो गुपता अंकल के यां NCS ग्रीनर्ट से आरजल और निमेटी कर लिया था वह हमने डाला था 30 ग्राम्स 10 ग्राम्स प्रति पेड अच्छा वह डाला है उसके अलावा हमने इनीशली नहीं दिया फिर नेक्स हमने उसको चार मैने बाद उसके आसपास क्लीनिंग करके एक पिट बनाके आरा जो बोलते हैं आपे वह बनाके हमने उसको एक बार काउडंग कंपोस्ट वापेश दिया है जो आपन हमारा टार्गेट है इसको 50-75 इकर से लेके जाना है यह मतलब एक दम से इतने बड़े स्केल पर करना तो क्या इसके पिछे आपका मतलब हमको क्रॉप ऐसा चाहिए था जिसमें एक ट्रेडिशनल से कुछ अलग हटके करना है हमको नॉर्मल जैसे बागबानी अपन करते हैं कि उमारा मोटिव है कि हमको बैंबू रिलेट इंड़्यर इन्दस्ट्री भी फांपे ही डालना है बिसीकली रॉ मैटेpowers भी हमारा रहेगा फिनिष्ट भी हमारा ही रहे और्नवारा ही कि जो प्रोसेसिंग है तो प्रोसेसिंग है उसमें हमारे मार्जिन भी वढ़ते हैं हमें रौ मटेयल पेजी ली मिल जा पर कि distintos हैं हमें क्वालिटी कि वी जानकारी होती है एंड प्रोडर्क्थ बनाने है एक फैक्टरी जान करने की वह बिंग दन रखा थे इसे लगाते से मैं आपके दिमाग में यह बात थी कि मैं अपना भी कोई यूनिट किसका लगा है कौन सी टाइप का उसमें हमारे जो शॉट्रिस किया है वो दो यूनिट थे एक था बैंबू ट्रीटमेंट प्लांट बैंबू जब तक आप ट्रीट महीं करते हैं उसको कि वो पॉसिबल नहीं है एक हमारा बैसिक ट्रीटमिंग प्लांट रहेगा अच्छा सेकेंड हमने सोचा है एक पिलेट का ऑप्शन है हमारे पास अच्छा वह यहां का मार्केट सर्वे करके हम करेंगे एंड थर्ड इस चार कोल का आजकल बायो चार बहुत जगा यूज हो कि लोगों को फर्टिलाइजर के रूप में चार कोल लग रहा है आज इंग्रेडियंट तो वहां पे भी यूज आ रहा है बायो चार का एक वो हम लोग ने प्लांट सोचा है तो ट्रीटमेंट प्लांट इस हमारा फॉर्स पारिटी एंड नेक्स इस पर अच्छी मतलब लगाई है और कौन-कौन सी लगाई है हमने जो मेजर वेराइटी लगाई है वो टुल्डा एंड न्यूटन है जो अघर बत्ती में भी यूज होता है यह सब जो कटलेरी हैं बाकी चीजों के लिए यूज होता है सपोर्टिंग के लिए और बचा हुवा जो 20% है उसमें हम जो टुल्डा है यह हमको अप्रोक्सिमेटल एक 50 रूपीज में आया था और न्यूटन्स अरूंड 50-55 रूपीज का ही कॉस्ट है और ब्रैंडी सा ब्रैंडी से इन ओलिवरी हमको थोड़े एक्स्पेंसिव आया है लिजर अप्रोक्सिमेटली 200-250 पर पौधा वहारे सीथ सोर्स के पौधे हैं जो सीड से हमको मिले हैं अच्छी और इसको छे मैना एक साल हार्णिंग करने के बाद हम ने लिए हैं वह दूनों स्था तो रहे वह से सारे सीडिटर क्यां है चलती करें लिए जैसे बाल कोर बाल कोर क्योंनी लगा है यहां लगा थोड़ा सा बहुत बीना कुछ करें सब कुछ हो जाता है सर बालकोवा जो हम लोग को यहां समझ मैं हमने सैंपल बेसिस पर सौ पौधे लिये थे पॉरस एपाट्मेंट से अच्छा उसमें जो एक अलग बिमारी आई उसकी वज़े से हमारे कुछ बाकी पौधे भी खराब हुए प्लस बालकोवा सिर्फ टिशू पौधे की है टिशू कल्चर द्वारा तो एक लाग पौधे तक नहीं कर रहे हैं तो बिमारिया उससे यह तीसरी वराइटी है इसके बारे में बताओ प्रग्ष पराग्ष यह न्यूटन वराइटी है यह भी हमने साड़े तीन मीटर बाए तीन मीटर पर लगाई तेरा ब अगर कोई किसान इसको ट्रीट्मेंट करके लगाए तो इसको हर साल बैंबू बदलनी की जरूत नहीं पड़ेगी जो बारिश की वज़े से डीके हो जाते हैं और उनको हर साल जो कौस्ट आती है कि इस साल बैंबू बेस्ट हो गया अगले साल फिर नया लेके आओ क्योंकि फ्रूटिंग तो हर साल लेते हैं तो अगर इसको ट्रीट्मेंट करके लगाएंगे तो इसकी लाइफ काफी बढ़ जाएगी इसका पोदा कितने का मिला था यह फिट्टी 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 रूपीस का बैंबू है इसमें बिसिकली यह जो बैंबू आता है यह एकदम स्ट्रेट आएगा 25-30 फीट तक एकदम स्ट्रेट रहेगा और यह बहुत ज्यादा स्प्रेड नहीं होता आप मानके चलिए इतने घेरे में ही 50-60 बैंबू आ जाएंगे आप उसको ऐसा पकड़ सकते हैं यह एकदम स्ट्रेट जाता है और इसमें इसकी डेंसिटी हम थोड अक्टोबर एंड में लगा है अच्छा जैसे मैंने सुना इसमें कोई बीमारी नहीं आती है और कोई न्यूट्रेंट या कोई ऐसी चीज देने की जोरत नहीं पड़ती है तो अभी आपने बताया था कि आप उसमें कोई जल और वो डालते हैं कुछ जो पीट में डाला था तो वो क्या चीज थी और उसकी कितनी कोस्ट पर पोधा पड़ी थी आपको ये बारे में अंकल बहुत अच्छे से प्रदीन जो प्रोड़क्ट जिस समय ये पीट भरा था तो जैसे 8-10 किलो गोवर की खाद ली थी जिसको ने पहले डिकंपोज किया था अच्छा अच्छा पीस कि झ्लायाए था और बीज कि राम एक निमैटी कर्ब बनाया था जो बाकी इंसेक्टों पहले से प्रिवेंटिव लिया था तो उसके फायदे भी मिले कि हमारे यहां पर प्रांटेंस प्रांटेशन की बाद मोर्टेलिटी जो रेट थी वो बहुत ही कम रही तो परदीब जी आपके कहने का मतलब यह है कि जो कहते हैं कि आप पोधे ले जाओ और लगा दो घास की तरह यह हो जाएगा यह सच नहीं है बिलकुल सच नहीं है देखिए घास की तरह हो जाएगा हमने जंगल भी लगाया ता कुछ नहीं किया तो जंगल का इंवाइनमेंट और आपके खेत का जो वाता रणा दोनों बहुत है यह है वराइटी नंबर चार यह ब्रैंडी सी वराइटी है और इसका जनरली डिस्टेंस जो रहना चाहिए यह जो जो ब्रैंबू के लिए उसका साइज भी काफी बड़ा रहता है इसका परपस भी अलग है यह स्पैसिफिकली फरनीचर में यूज होता है है वी फरनीचर के लिए बेड चोफा उसके लिए यूज होता है वराइटी और इसके लिए वाटर रिक्वाइमेंट भी पानी चाहिए जादा पानी जाधा चाहिए इसमें मैं देख रहा हूं कि यह आपके पोदे हैं यह काफी पोदे मर चुके हैं इसके क्या करण हुए यह वाटर क्लॉगिंग कि वज़े से ही हमारे पौधे मरे हैं अच्छा जी हमको एक बैंबू के सो कॉल कंसल्टेंट ने सबताया था कि आपको एक मीटर बाई एक मीटर का पिट करना है अच्छा एन उन्हें हमसे जेसी भी से पूरे पिट करवाई थे पूरे पेड लगाने के लिए जब हमको समझ में आया कि यह गलट डारेक्शन में जा रहा है इतना रिक्वार्मेंट नहीं रहता है तो हमने उस पूराने पिट्स रह गए थे जो एक मीटर बाएक मीटर के थे उसमें इस साल क्योंकि बारिश बहुत जाधा हुई थी अप्रोक्सिमेटली सेप्टेमर और अक्टोबर मिड तक जो हेवी रेंज चली जो पानी उसमें भरा रह गया पिट्स में वो इन पौधों को नुक्स तो हमने जैसी हमको थोड़ा ड्राइव मिलना चालू हुआ तो उसको हमने सुधारा इसमें फिर हमने अंजिसाइड बगरी की ड्रेंचिंग करी चिंचंटा कंपनी का लिया था मैंने उसके रिजल्स हमको बहुत अच्छे मिले जो पौधे बचा पाए हम ऐसा कहा जाता है क कि जहाँ पर ग्हास हो जाता है वाँ बैंबू हो जाता है यहां पर एक सहीं नहीं उत्री तो हर पोधे के लिए उसकी ये जरूरी नहीं है कि हर पोधे के contained जो अलग variety होते है ये variety यहाँ हो सकती है दूसरी के जरूरी नहीं हो सकते हैं तो bamboo के बारे में ऐसा नहीं है जहां पे घास हो गया हूँ होाँ bamboo हो जाएगा पहली चीज यह सही नहीं है इसका आपको सही तरीके से चुनाव करना पड़ेगा पहली बात जो मिध्या अब तक थी वो यह है दूसरी चीज के हर वरैटी का अलग-अलग आपको त्यारी करने पड़ेगी अलग-अलग ध्यान रखना पड़ेगा जैसे जैसे हमने तुल्डा Civic अबिखेगा लेकिन जरूरी नहीं है कि एक पड़ा हो जाएज आपकेहां दूसरे बिद्वारा नहीं होगा तीसरी बीमारी की बात आई-धी यह वह हो जाएगा वहन आ तुसरी आई उसे लगाने कि वी तीख वो भी सही नहीं है जर्ट कर दो नहीं सहाँ एक जमीन अच्छी वह हो सकता है क्न Auch के नेदा है तीसरी आई पीमारी वो आप बताएं कि बीमारी गड़ी या नहीं है। आपका क्याक्स पिक कर दो दिये कहा है। लेकिन पानी इसका सबसे बड़ा दुष्मन है। इसको पानी बहुत कम बात्रह में चाहिए। इसको पानी जाहिए अई ऐसा नहीं है। क्योंकि अभी तक उसकी जड़े उतनी गहरी नहीं गई है कि वो अपने आप जमीन से पानी का अफ्षरोशन करे तो एक पर्टिकुलर पीरियर तक एक धाई साल तीन साल के पीरियर तक कम से कम दो गर्मी आपको निकालनी ही पड़ेगी उसके बाद इसकी कैनोपी बन जाएग नहीं भंबू के अंदर में जैसे आपने जाएगी आएगी जादा पानी के आसपास होती है जीने हैं डाला बहरा कंटने पानी जॉपने महली होती है पूस्ट व्हब महारा जिए जार्वेर तो बखन जाने ड्रीम को होती है दिर आकली हो रिवूक नाला भर दॉनों तरब घनी गास लेकर हमारा प्रसानुबव रहा कि हमने कुछ डिपार्टमेंट से बहुत सारे पौदे लिये थे और वो हजार पौदे लगवग उसमें से ज्यादा तर पौदे रखे रखे ही वो मिली बग और तरटर की द्रस्त हो गए और खतम हो गए वो डिपलेस करने पड़े तो इसके उपर बीमारिया भी आती है उसका एक कारण ये भी हो सकता है कि वो टीशू कल्चर के पोदेश है और वो टीशू कल्चर सही नहीं था इम्मुनिटी उनकी कम जोड़ थी एक कारण बिल्खुल तो अभी जैसे और बीमारी आती है इनके उपर रस्ट आता है तो एक तरह का फंगल यहां पर किसान से मिलने का एक यही तातपरिय था और हम इस पर थोड़ी चर्चा करेंगे कि जो बैंबू के एक्सपर्ट हैं और नरसरी भी चलाते हैं बोधे भी देते हैं वो क्या बताते हैं इसके बारे में और जो किसान बहुत बड़ा 25 एकर लगाया है पराग जी का द का experience है यह मेरा एक उद्देश्य था कि हर चीज जो अच्छी अच्छी बताते हैं जो पोधे वाले बताते हैं या expert लोग बताते हैं तो वो जरूरी नहीं है कि सारी बाते सही हो यह भी हो सकता है कि उनके पास घ्यान का भंडार इतना होता है कि दूसरा क्या पूछ रहा है उसका मतलब सही माइने में उत्तर नहीं या तो आप सवाल सही नहीं कर रहे हैं या वो पूरा उस तरह से इतनी डिटेल में नहीं बता चकते चुकि उनका ग्यान का बंडार बहुत बड़ा होता है इसलिए इस परकार की बागवानी या खेती करने का उद्देश्य से पहले आ पास-पास के किसानों से जाना चाहिए कुछ वेगनिकों से मिलना चाहिए लेकिन किसी की ये बात में नहीं आना चाहिए कि इससे करोडों की आमदनी होगी एक लाग से ज्यादा परेकड़ की आमदनी से ज्यादा मत सोचिए अगर आपको बैंबू बेचना है अगर उसे फ